Good morning students, this is our part 2 of lesson 5. States of matter are interchangeable. पदार्थ की जो अवस्थाएँ हैं वो इंटरचेंजेबल होती हैं, परस्पर विनिमय करने योग्य होती हैं, अंतः परिवर्तनीय होती हैं, ठीक है। तो जैसे कि solid, liquid and gas are interchangeable. Solid, liquid और गैस जो होते हैं वो इंटरचेंजेबल होती हैं, आर इंटर इंटरचेंजेबल स्टेट्स, ठीक है। सॉलिड, लिक्विड और गैस जो होती हैं वो परस्पर विनिमय करने योग्य अवस्थाएँ अवस्थाएँ हैं, ठीक है, अवस्थाएँ होती हैं। We have already studied about the three forms of water they are. हम पहले से ही आ, ये पढ़ चुके हैं पदा वाटर के फॉर्म्स के बारे में, वाटर की अवस्थाओं के बारे में। They are वो हैं आइस, आइस, ठीक है, सेकंड हो जाएगा वाटर, वाटर, थर्ड हो जाएगा water vapour, okay, water vapour, water vapour, ठीक है। ये थ्री फॉर्म्स हैं वाटर के, ठीक है। नेक्स्ट है एक्सपेरिमेंट, जो कि एक्सपेरिमेंट टू है, जो कि आपको बनाना है। ये लुक फिगर 5.2, 5.2 में आप देख सकते हो ये आ, एक minute, look at figure 5.2 very carefully follow the sequence and fill in the table. आपको क्या करना है कि 5.2 को अच्छे से ध्यान से उसको देखना है, ठीक है, और जो और उसके सीक्वेंस को आपको फॉलो करना है और इसको फिल करना है इस टेबल को, ठीक है। ये है आपका कि five point two states of matter are interchangeable. पदार्थ की जो अवस्थाएँ होती है वो इंटरचेंजेबल होती हैं, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आपको ये फिल करना है। ये पहले से एक दिया गया है, मैं आपको बता दे रहा हूँ फर्स्ट। जैसे कि ए नंबर में क्या है, ए नंबर में पहले क्या है, आइस, ठीक है, फर्स्ट आइस था ये, ठीक है। तो जब वो हीट हुआ, ठीक है, उसको हीटिंग किया गया, ठीक है, हीटिंग किया गया जब उसको, तो वो क्या वाटर में चेंज हो गया है, ठीक है। ये आइस है, उसको हीटिंग किया गया तो वो वाटर में फाइनल फाइनली वो वाटर में चेंज हो गया, ठीक है। तो इस टाइप से आपको आ, इस टेबल में फिल करना है आपको यहाँ से सीक्वेंस को फॉलो करके, ठीक।
तो मैं आपको एक बार फिर बताता हूँ, जैसे कि ये आइस है, ठीक है, तो आइस को जब हमने हीट किया, ठीक है, जब हमने हीट किया तो वो वाटर में चेंज हो गया, ठीक है, जैसे कि स्टेप ए में बताया गया टेबल में आपका, ठीक है, उसी टाइप से फिर अब जब वाटर को अब हम हीट करते हैं, ठीक है, अब वाटर को हीट करेंगे हम, ठीक है, तो ये स्टेप बी है, स्टेप ए था ये, स्टेप बी जब हम वाटर को हीट करते हैं तो वो वाटर वेपर में चेंज हो जाएगा, ठीक है, वाटर वेपर उड़ जाएगा ऊपर। एंड जब हम वाटर वेपर को, ये वाटर वेपर जो ऊपर की ओर उड़ रहा है, ठीक है, वाटर वेपर को जब हम कूल करते हैं, ठीक है, कूलिंग करते हैं, तो वो क्या होता है कि वाटर में, स्टेप सी है ये, वाटर में वो चेंज हो जाता है, ठीक है। और जब हम उस वाटर को, ठीक है, कूल करते हैं, ठीक है, तो वो आइस में चेंज हो जाता है, ठीक है, कूलिंग करने के बाद वो आइस में चेंज हो जाता है, ठीक है। तो यही है कि states of matter are interchangeable, पदार्थ की जो अवस्थाएँ हैं वो इंटरचेंजेबल होती हैं, अंतः परिवर्तनीय होती हैं वो, ओके। यहाँ से अब देखते हैं हम, it is clear from figure 5.2 that one form of matter can be changed into another by heating और कूलिंग। फिगर 5.2 से क्लियर है कि मैटर की जो आ, एक अवस्था होती है, ठीक है, जो हीटिंग और कूलिंग के बाद, ठीक है, अनदर दूसरे फॉर्म में वो चेंज हो जाती है दूसरी अवस्था में, ठीक है। टेक नेक्स्ट है आपका टेक अ वैक्स कैंडल, इस टाइप से आपको एक मोमबत्ती लेनी है, ठीक है, light it and let it burn. Figure 5.3 के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, 5.3 के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है कि light it and let it burn, आपको उसको मोमबत्ती को, वैक्स कैंडल को आपको जलाना है और जलते रहने देना है, ठीक है। ऑब्जर्व इट केयरफुली, अब उसको आपको ध्यान से केयरफुली ऑब्जर्व करना है। What happens to the wax after some time, क्या होता है कुछ समय के बाद वैक्स के साथ क्या होता है। तो फिगर 5.3 में आप देख सकते हो, solid wax melts on getting heated, जब वो गर्म होती है, सॉलिड वैक्स जो होती है, सॉलिड वैक्स जो होती है जब वो गर्म हो जाती है तो वो पिघल जाती है, ठीक है, गर्म होने पर वो पिघल जाती है। चेक पॉइंट है ये।
Circle the correct answers, आपको करेक्ट आंसर्स पे सर्कल करना है। फर्स्ट है आपका solids, liquids, gases have a fix shape and a fix volume. तो सॉलिड के फिक्स शेप और फिक्स वॉल्यूम होते हैं सॉलिड्स के, ठीक है। सेकंड है आपका solids, liquid, gases take the shape of the container in which they are kept. तो वो लिक्विड्स है, लिक्विड्स को अगर हम किसी कंटेनर में रखते हैं तो वो उसी का शेप ले लेता है, ठीक है। Three number, ice change to liquid water, ice change to liquid water on heating. गर्म करने पर वो आइस जो होता है लिक्विड वाटर में चेंज हो जाता है वो, ओके। नेक्स्ट है आपका ये dissolving solids, dissolving solids in water. Solids का वाटर में, आ, हाँ वाटर में, ठीक है, घुलना, ठीक है। एक्सपेरिमेंट थ्री में take a beaker half filled with water, आपको एक बीकर लेना है इस टाइप से, ठीक है, और उसको हाफ फिल कर देना वाटर से। Put some sugar into it and stir well. अब उसमें कुछ आपको शुगर डाल देना है और उसको अच्छे से हिलाना है, ठीक है, इस टाइप से हिला सकते हो आप। Can you see the sugar now? क्या आप शुगर आपको दिखाई, uh, क्या आपको शुगर, शुगर को अब क्या आप देख सकते हो? नो। टेस्ट द वाटर, अब वाटर को आप टेस्ट करो। इट इज स्वीट, क्या वो मीठा है? Yes. Why? This is because the sugar has dissolve in the water. उसका टेस्ट इसलिए मीठा है क्योंकि शुगर जो है वो वाटर में घुल चुका है। The liquid is now a sugar solution. अब जो लिक्विड है वो शुगर का सॉल्यूशन हो गया, एक विलयन बन गया। इन दिस सॉल्यूशन, अब इस सॉल्यूशन में sugar is the solute, sugar जो है वो सॉल्यूट कहलाएगा, मीन्स घुला हुआ पदार्थ, and water is the solvent, और वाटर जो होता है वो विलायक कहलाएगा, यानी कि पदार्थ को घुलाने वाला, ठीक है, जो पदार्थ को घोल देता है, यानी कि वाटर जो हो गया वो सॉल्वेंट, विलायक कहलाएगा। Because sugar dissolve easily in water, क्योंकि क्या होता है कि शुगर इजीली वाटर में डिसॉल्व हो जाता है, वो घुल जाता है। We say that sugar is soluble in water, तो हम कह सकते हैं कि जो शुगर है वो वाटर में सॉल्यूबल है, घुलनशील है, वो घुल जाता है उसमें, ठीक है। तो आप यहाँ पर भी देख सकते हो शुगर जो है वो सॉल्यूट कहलाएगा, ठीक है, मीन्स घुला हुआ पदार्थ। वाटर जो है वो सॉल्वेंट कहलाएगा, मीन्स A liquid in which a solid dissolve, वो लिक्विड जिसमें सॉलिड सॉलिड जो होता है वो डिसॉल्व होता है, घुलता है, ठीक है, यानी कि पदार्थ वाटर जिसमें पदार्थ को घोला जाता है, तो वाटर जो हो गया वो विलायक कहलाएगा, solvent. Sweet water solution, the solute dissolve in the solvent, और ये स्वीट वाटर कहलाएगा मीन्स सॉल्यूशन, यानी कि विलयन, जिसमें the solute dissolve in the solvent, solute जो होता है वो सॉल्वेंट में, ठीक है, घुल जाता है, घुला हुआ होता है, यानी कि जो घुला हुआ पदार्थ, घुलने वाला जो पदार्थ होता है वो विलायक में, सॉल्वेंट में घुल जाता है, ठीक है। जो सॉल्वेंट है सॉल्यूट को अपने में घोल लेता है, ठीक है। तो सॉल्यूट जो है जिसमें सॉल्वेंट जो है, ठीक है, जिसमें सॉल्यूट घुला हुआ है, ठीक है, घुल जाता है वो, तो वो सॉल्यूशन बन जाता है एक स्वीट वाटर। शुगर वाटर में जब डिसॉल्व हो गया तो वो एक स्वीट वाटर हो जाता है, ठीक है। आगे है आपका what hap what happens when sugar dissolve in water, क्या होता है जब शुगर वाटर में घुल जाता है तो। When we put sugar in water its molecules scatter throughout the water. जब हम जब हम वाटर में शुगर को डालते हैं, ठीक है, तो उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो वाटर के आ, सब तरफ, ठीक है, फैल जाते हैं। They occupy the empty spaces in between the molecules of water. वो वाटर के जो मॉलिक्यूल, वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच में जो इस एम्प्टी स्पेसेस होते हैं, खाली जगह होते हैं, उसको आ, उसका जगह ले लेते हैं वो, ठीक है। This is why sugar seems to disappear when it when it is dissolve in water. इसलिए जब शुगर को वाटर में डिसॉल्व किया जाता है, घोला जाता है या वो घुलता है, तो वो गायब हो जाती है, वो दिखाई नहीं देती है, ठीक है। The sugar solution does not look different from pure water. अब शुगर का जो सॉल्यूशन बना वो प्योर वाटर से बिल्कुल डिफरेंट नहीं होता है, does not look different, different नहीं दिखता है वो, ठीक है। हाउएवर इट टेस्ट स्वीट, हालाँकि उसका जो टेस्ट होता है वो स्वीट हो जाता है, मीठा हो जाता है। Now let us compare the volume of the solvent and the solution.
Through the following experiment. हम एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू अब हम कंपेयर करते हैं सॉल्वेंट के वॉल्यूम को और सॉल्यूशन के वॉल्यूम को, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंट फोर में आपका क्या है, take some water in a beaker. आपको एक बीकर में कुछ वाटर ले लेना है, ठीक है। Mark the water level by pasting a strip of paper outside the beaker. अब आपको वाटर के लेवल को मार्क करने के लिए आपको बीकर के बाहर से, ठीक है, एक आ, पेपर की पट्टी आपको चिपका देनी है, ठीक है। Add three teaspoons of sugar to the water and stir well. अब क्या करना है, थ्री थ्री टीस्पून शुगर आपको वाटर में, ठीक है, ऐड कर देना है और उसको अच्छी तरह से हिलाना है। What happens to the water level in the beaker? क्या होता है वाटर लेवल के वाटर के बीकर में वाटर लेवल का क्या होता है, वो बढ़ता है घटता है क्या होता है? It remains the same, वो सेम ही रहता है। The above experiment shows that the volume of the solution remains almost the same as the volume of the solvent. ऊपर का जो एक्सपेरिमेंट है वो शो करता है कि जो सॉल्यूशन का वॉल्यूम होता है वो ऑलमोस्ट लगभग सेम ही होता है सॉल्वेंट के वॉल्यूम से, ठीक है, सेम ही होता है। This is because sugar does not take up any extra space. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि शुगर जो होता है वो ex does not take up any extra space. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि शुगर जो होता है वो कोई एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लेता है। Its molecules only fill up the empty spaces between the molecules of water. इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो केवल वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच में जो एम्प्टी स्पेसेस हैं, ठीक है, उसकी केवल जगह ले लेते हैं, वो उसको फिल कर देते हैं, ठीक है। इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो केवल वाटर के जो मॉलिक्यूल्स के बीच जो एम्प्टी स्पेसेस हैं उसको फिलअप कर देते हैं, उसको भर देते हैं। Okay, thank you.